मैं आप सब से कहना चाहती हूँ आप समाज सेविका हैं आप अध्यापक हैं आप एक नोजवान महिला हैं जो आप अपना भविश्य बनाना चाहती हैं आप प्रेस में हैं अगर आप बदलाव चाहती हैं तो इंतजार मत करिए आपकी सुरक्षा कोई ने करने वाला सब बातें करते हैं सुरक्षा करने का जब समय आता है तो सुरक्षा उनकी होती है जो आपको कुचलते हैं आज सत्ता का नाम ये है कि आप खुले आम पूरे पबलिक के सामने लोगों को कुचल सकते हैं ये सब्ता बन गई है, ये गलत है, ग्रिना का बोल बाला है, नफरत का बोल बाला है, गलत है, इसको महिलाए बदल सकती है, महिलाए इसलिए बदल सकती है, क्योंकि करुना भाव, सेवा भाव, और द्रिगता, शक्ती, सबसे ज़्यादा महिलाओं में है, मैं आपसे कहना चाह तक आप कैसे दोड़ती हैं किन परिस्तितियों में जब सीतापुर में बीच रात में अंधेरा था मुझे घेर लिया पुलिस कर्मी में महिला पुलिस कर्मी थी मुझे घेरा मुझसे लड़ी मैं भी बेढ़ गई उनसे उसके बाद मुझे उन्होंने जीप में बिठाया और पंदेरे रात में सिर्फ मैं वो दोनों और दो कॉंस्टिबल मुझे सीतापुर के पीएसी कॉंपाउंड में ले गए एक का नाम मधू था एक का नाम पूजा ये निर्ने उनके लिए भी है क्योंकि मैं समझी कि चार बजे तक चार बजे सुबह तक ड्यूटी पे थी उनकी एक अफसर जिनकी पोस्टिंग सीतापुर में थी लेकिन जिनकी बूरी मां अकेली नौइडा में रहती है कितना संघर्ष करना होता है महिलाओं के को कौन करेगा ये संघर्ष आपके साथ अगर आप एक जुट नहीं होंगी अगर देश को जातिवाद और धर्म की राजनी की और ले जाना है अगर देश को समता की राजनीती की और ले जाना है भागीदारी की राजनीती की और ले जाना है तो महिलाओं को आगे बढ़ना पड़ेगा आपको खुद ये काम करना पड़ेगा आगे बढ़िये मैं आगरे करती हूं आपसे हमने आवेदन पत्र मांग हुए हैं हर विधान सभा के लिए ये अगले महीने की 15 तारीक तक खुला रहेगा खास तोर से मेरी बैनों के लिए जो लगना चाहता है आओ मेरे पास आओ आपको मौका मिलेगा हम इस देश की राजनीती इस प्रदेश की राजनीती बदलेंगे हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवा जब करें टाइकन के लिए करेंदाओना से सबस्क्राइं और लाइकन करेंगिए